हेलो दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी परवल का चोखा। एक बार परवल का चोखा बना कर खाइए, परवल की सब्ज़ी आप फिर खाना पसंद नहीं करेंगे और आप बार बार इसे बनाकर खाएँगे, इतना टेस्टी बनता है और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी के करीबन परवल लिया है और अब हम क्या करेंगे, परवल को एकदम अच्छे से उनके दोनों किनारों को कट कर लेंगे और एकदम इसका जो लेयर होता है ना, पतला वाला जो बाहरी लेयर होता है, उसे हम एकदम हल्के हाथों से छील लेंगे। गाढ़ा करके हमें छीलना नहीं है, जस्ट एक ऊपरी लेयर को हमें जस्ट छील देना है। तो देखिए मैंने एकदम अच्छे से इसे छील दिया है, इसका स्किन निकाल दिया है। तो इसी तरह से हम बाकियों का भी स्किन निकाल देंगे। एकदम हल्के हाथों से हमें परवल का स्किन निकाल लेना है। तो इसी तरह से मैंने सभी परवल के स्किन को निकाल लिया और एकदम अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। तो अब हम परवल को दो भागों में बांट देंगे, दो भागों में इस तरह से हम काट देंगे। तो सभी परवल को मैं इसी तरह से दो भागों में कर दे रही हूँ। तो देखिए मैंने सभी परवल को काट लिया है दो भागों में। अब हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे एक पैन और उसमें हम दो चम्मच सरसों तेल गरम कर लेंगे। जब तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम एक एक करके परवल को इसमें डालते हुए जाएंगे। आप इस तरह से भी परवल को फ्राई कर सकते हैं। अगर आप इसे आग पर पकाएंगे ना तो वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बट गैस पे नहीं पकाइएगा, वो अच्छे से पकता नहीं है। अगर आप मिट्टी के चूल्हे में इसे पकाएंगे ना तो वो बहुत ही अच्छे से पक जाएगा और बहुत ज़बरदस्त बनकर रेडी होता है। तो देखिए एक साइड से हमारे परवल पक गए हैं, अच्छा सा सुनहरा रंग आ गया है। अब हम दूसरी तरफ से पलट कर परवल को अच्छे से हम पकने देंगे। तो देखिए दूसरी तरफ से भी परवल हमारे अच्छे से सिक गए हैं। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है इसे, बस हल्का सा सुनहरा रंग आने तक हम इसे पका लेना है। अब हम एक एक करके परवल को निकाल लेंगे और वो बचे हुए तेल में हम फिर से जो बचा हुआ परवल है हम उसे भी एकदम अच्छे से सेक लेंगे। तो इस तरह से भी परवल का चोखा बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और ये इतना आसान है बनाने में कि आप सब्जी से पहले इसे ही बनाना पसंद करेंगे और टेस्टी भी बहुत है। तो अब हम बचे हुए तेल में यहाँ से पंद्रह से सोलह कलियाँ हम लहसुन के भी अच्छे से पकाएंगे। तो अब हमारे लहसुन थोड़े चटकने लगे हैं, तो अब हम इसमें डाल देंगे पाँच से छः हरी मिर्च। और हरी मिर्च को ना हम हल्का सा स्लिट करके डालेंगे, जिससे जब आप तेल में डालो तो ये आपके ऊपर छटके नहीं, क्योंकि अगर आप इसमें स्लिट नहीं करेंगे तो ये पक के फटने लगता है और आपके ऊपर लग सकता है। मिर्ची और लहसुन हमारे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। और अब मैं आपको एक बताती हूँ, एक सीक्रेट मसाला हम इसमें इस्तेमाल करेंगे, जिसे मैं आपको अंत में बताऊँगी, तो वीडियो को आप अंत तक देखते रहिएगा। तो अब हम एक मिक्सी जार में, हम छोटे वाले मिक्सी जार का इस्तेमाल करें क्योंकि इसमें अच्छे से पिस जाता है और बड़े वाले में पीसने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो हम हाफ हाफ करके मिक्सी जार में हम एकदम अच्छे से इन्हें पीस लेंगे। एकदम हमें इन्हें पतला नहीं करना है, हमें दरदरा करके इन्हें पीस लेना है। तो देखिए हमारा चोखा एकदम अच्छे से पीस गया है, एकदम दरदरा मैंने इसे पीसा है। तो अब हम इन्हें एक मिक्सिंग बॉल में निकाल लेंगे और बाकियों को भी पीस कर हम इसी मिक्सिंग बॉल में डाल देंगे। तो मैंने सभी परवल को पीस लिया है एकदम अच्छे से, एकदम दरदरा करके मैंने पीसा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक और अब मैं इसमें मिक्स करूँगी अपना सीक्रेट मसाला, जिसमें मैंने लिया है जीरा, धनिया, लाल मिर्च और सौंफ को एकदम भून कर अच्छे से हमने पीस कर इसमें ऐड किया है। आप इस मसाले को किसी भी chokha chutney में ऐड करेंगे ना तो उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सभी चीज़ों को हमने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है, चोखा में हमने मसालों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो लीजिए आपका परवल का चोखा खाने के लिए एकदम रेडी है। तो आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये दोनों के साथ ही बहुत ज़बरदस्त लगता है खाने में। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो कैसी लगी आपको रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।